मित्रों नमस्कार, आप देख रहे हैं dharmdrashti पत्रिका का यूट्यूब चैनल Dastak media. मैं VINOD SHUKLA आपको सुनाता हूं बाबा नीब करोरी की अद्भुत गाथाएं। अद्भुत गाथाओं की श्रृंखला में आज आपको लिए चलते हैं वृंदावन। वृंदावन में बांके बिहारी मंदिर है, कृष्ण की लीला स्थली है, विश्व के तमाम महान संत वहां पर अपनी तपस्या करने में आज भी लीन हैं और युगों युगों से लीन हैं। बाबा नीम करोरी वहां पर प्रतिष्ठित है और समाधि मंदिर है वहां पर। बहुत सारे फोन आते हैं जिनको पता नहीं है कि महाराज जी ने मानव देह लीला का विश्राम कहाँ से किया था, कैसे पहुंचे वहां। मैं आपको आज ये बता देना चाहता हूं कि वृंदावन में आप जब जाएं तो महाराज जी के आश्रम में जाने का बहुत सरल पता है। मंदिर ही मंदिर है वहां पर, आश्रम ही आश्रम है। भाई वृंदावन तो धरती का स्वर्ग है आध्यात्मिक रूप से। तो मैं आपको एक आज ऐसी बात बताता हूं जहां आपको भी भूलेंगे नहीं। आपको अटल बिहारी वाजपेयी का नाम याद है, हमारे भारत के पूर्व प्रधानमंत्री। और आप उनको ये मान लीजिए कि वो बालपन में हैं और घर में आप बड़े बूढ़े हैं। बड़े बूढ़े मतलब बड़े हैं तो कैसे बुलाते हैं? रमेश हो तो रमेशा कहने लगते हैं, है ना? सुरेश हो सुरेशा करने लगते हैं। और ये सागर अपने भाई अभिषेक को बुलाते हैं, छोटे को तो छोटा कहने लगते हैं, है ना? ये सब चीज़ें प्रैक्टिकली बताता हूँ मैं आपको। तो वहाँ पर अटल्ला चौकी है। ये सब उदाहरण इसलिए बताए कि आपको याद रहे, आप जाएं तो अटल्ला चौकी है। और आप वृंदावन में कहीं भी पूछेंगे परिक्रमा मार्ग में अटल्ला चौकी, और अटल्ला चौकी से जैसे ही आप बीस कदम आगे बढ़ेंगे आपको आश्रम मिल जाएगा। बहुत कथाएं हैं, बहुत सारी लीलाएं हैं। और महाराज जी ने उस स्थल को तब चुना था जब वहां पर कहीं कोई आश्रम नहीं था, वन सा था, बीहड़ था बिल्कुल। आज बहुत अच्छा मंदिर है, समाधि स्थल है, हनुमान जी हैं, माता की स्थापना है, महाराज जी का कक्ष है, सिद्धि माँ का कक्ष है वहां पर।
और वो स्थल तो अपने आप में तीर्थ है, जहां महाराज जी ने अपनी मानव लीला को विश्राम दिया। आपको याद होगा कि पागल बाबा ने ही कहा था, क्या कहा था कि यहीं पर इनका अंतिम संस्कार होगा। ये सब लीलाओं के अंग हैं। मैंने अंतिम यात्रा का वर्णन आपको सुनाया हुआ है। तो आज का अंक मैं आप सबको समर्पित करते हुए, क्योंकि मानव देह लीला का कहाँ समापन हुआ, महाराज जी ने कहाँ से विदा ली, कैसे विदा ली, कौन सा स्थल है, कैसे पहुँचे वृंदावन धाम, ये इतने इतने प्रश्न जो हमारे पास लगातार आ रहे हैं, तो मैंने उन सबको इस वीडियो के माध्यम से ये बताने का प्रयास किया है कि वृंदावन आप जाएं और आप केवल ये केवल इतना याद रखें, आपको नोट करने की ज़रूरत नहीं, डायरी रह गई, मोबाइल चार्ज नहीं या कोई भी समस्या नहीं होगी। आपको याद रखना होगा कि वृंदावन पहुँचे तो अटल बिहारी वाजपेयी जी को याद कीजिएगा, और अटल बिहारी वाजपेयी का जो नाम है उसको केवल बच्चे के रूप में ले लें तो आपको याद रहेगा अटल्ला चौकी। अटल्ला चौकी पहुँचे और वहाँ से वृंदावन जाकर महाराज जी के चरणों में अपना नमन करें। ठीक है ना? बहुत सारी बातें हैं, कथाओं के साथ ये बातें भी बतानी बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि एक बड़ी संख्या में लगभग तीन चार फ़ोन एवरेजन डेली आते हैं, तो मैंने कहा ये बता दूं, सब लोग देख लेंगे तो फ़ोन की संख्या कम होगी और सार्थक बातें होंगी हम लोगों के बीच में। तो चलें अटल्ला चौकी, करें महाराज जी के दर्शन और आपसे लेते हैं विदा। राम राम।
वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारे अपडेट वीडियो।